चाइना ने अरुणाचल प्रदेश के तीन स्टूडेंट्स को स्टेपल्ड वीज़ा इशू किया है। स्टेपल्ड वीज़ा वो होता है जब वीज़ा आपके पासपोर्ट में स्टेपल से अलग से अटैच किया जाता है रादर देन स्टैम्प्ड। ये तब इशू होता है जब वीज़ा देने वाली कंट्री उस पर्सन के सिटीजनशिप स्टेटस को एक्सेप्ट नहीं करती या फिर वो पर्सन डिस्प्यूटेड रीजन में रह रहा होता है जिसकी सॉवरेंटी डिस्प्यूटेड होती है। चाइना अरुणाचल प्रदेश पे अपना क्लेम करता है, इसको सदर्न तिब्बत मानता है, पार्ट ऑफ चाइना। इंडिया के लिए अरुणाचल प्रदेश इसका इंटीग्रल पार्ट है, part of its sovereign territory, और according to McMahon line India की सॉवरेनिटी पूरे अरुणाचल प्रदेश पे एक्सटेंड करती है। 1914 शिमला कन्वेंशन में ये मैकमोहन लाइन ड्रॉ हुआ था, जिसको चाइना एक्सेप्ट नहीं करती है। इसकी वजह से काफ़ी समय से वो अरुणाचल प्रदेश के रेसिडेंट्स को स्टेपल्ड वीज़ा इशू करती है। इसका मतलब ये होता है कि वो इस रीजन को डिस्प्यूटेड टेरिटरी मानती है। स्टेपल्ड वीज़ा वालों को कंट्री अलाउ नहीं करती ट्रैवल करने के लिए, क्योंकि अगर उनको अलाउ किया जाएगा तो इसका मतलब है कि हम लोग चाइना के उस क्लेम को एक्सेप्ट कर रहे हैं, उसके स्टैंड को एक्सेप्ट कर रहे हैं। इसके पहले 2010 में जब आर्मी के एक कमांडर डिफेंस एक्सचेंज में चाइना जा रहे थे, तब चाइना ने उनको स्टेपल्ड वीज़ा इशू किया था और कहा था कि वो चूंकि एक डिस्प्यूटेड टेरिटरी कमांड करते हैं इसीलिए उनको स्टेपल्ड वीज़ा दिया गया है। इस पे काफ़ी हंगामा हुआ था। फिर 2011 में जब ब्रिक्स समिट अटेंड करने के लिए प्राइम मिनिस्टर का डेलीगेशन गया था, तो जो उनके साथ जर्नलिस्ट गए थे उनको चाइना ने प्रॉपर वीज़ा इशू किया था और तब से जम्मू एंड कश्मीर के रेसिडेंट्स के लिए स्टेपल्ड वीज़ा वाला इशू नहीं रहा है, लेकिन अरुणाचल प्रदेश के रेसिडेंट्स के लिए चाइना अभी स्टेपल्ड वीज़ा इशू करता है। काफ़ी सारे कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स हुए हैं दोनों कंट्रीज़ के बीच में, 93 में, 96 में, 2005 में, जिसमें दोनों कंट्रीज़ ये अग्री किए हैं कि डिस्प्यूटेड टेरिटरी में और रीजन में जो पॉपुलेशन रहती है उनके इंटरेस्ट को सेफगार्ड करने की कोशिश की जाएगी। लेकिन पिछले कुछ सालों से बॉर्डर पे इंडिया और चाइना के बीच में लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल को लेकर के काफ़ी टेंशन्स चल रहे हैं। अपना क्लेम शो करने के लिए कुछ टाइम से चाइना अपने पासपोर्ट वाटरमार्क पे चाइना का मैप शो कर रही है, जिसमें कि अरुणाचल प्रदेश और अक्साई चिन रीजन इंक्लूडेड दिखता है। एज ए रिस्पॉन्स इंडिया ने भी अपने गोल सील वाले स्टाम्प में इंडिया का मैप डालना शुरू कर दिया है, जिसमें कि प्रॉपर अरुणाचल प्रदेश और इसकी प्रॉपर सारी टेरिटरीज दिखती है।